साथियों यहां एस्पिरेशनल डिस्टिक की चर्चा हुई है आखरी देश के यह सोच है दिख जीले विकास की दौर्ड में छुटकों गए इसके पीछे सोच और एप्रोज की एक बहुत बड़ा कारण रहा है यह जीले जियोग्राफिकली और सोचली बहुत चलेंजिंग थे लिहाजा हर स्थर पर इनकी उपेक्षा हुई इनको अपने हाल पर छोड़ दिया गया इस उपेक्षा के कारण सोसाइटी में असंतोस की भावना आ गई जिसका लाब गलत ताकरकों ने उठाना शुरू कर दिया परनाम यह हुआ कि इन जीलों का विकास और भी मुश्किल हो गया इस थीती को बदलना आवशक था इसलिए हमने इन जीलों के पिछले पिन के बजाएं इनकी एस्पिरेशन को आगे बढ़ाने का फैसला किया हमने Human Development Index के हर पैमाने पर समय सीमा के भीतर काम करना शुरू किया हमने टेकनोलोजी का उप्योग बढ़ा कर योजनाओं को जादा प्रभावी तरीके से जमीन पर उतारा आज हमें इसके अभूत्पुर्व परणाम भी मिलने लगे हैं और अब आप सभी आप पर इस काम को और गती देने का जिम्मा आने वाला है साथियों आने वाले समय में आप पैसे अनेक साथियों की तैनाती ब्लोग या फिर जीला स्तर पर होगी है जाहिर है वहाँ अनेक समझ्याओं के समाधान आपको डूंडने होंगे मेरा आपको सुझाव रहेगा कि आप अपने खेतर की एक बड़ी समझ्या को एक वक्त में हाथ मिले और उसका संपूर्ण समाधान करने का प्रयास करें यानि वन डिस्टिक वन प्राब्लेम एंड टोटल सॉल्यूशन अक्सर हम जोस जोस में हर तरक हाथ मारना शुरू कर देते हैं जिससे हमारे प्रयास और हमारे रिसोर्सीस दोनों बढ़ जाते हैं एक समस्या को हल करिए जिससे आपको भी कांफरेंस मिलेगा लोगों का भरोसा भी आप पर बढ़ेगा अब जनता का भरोसा आप जितते हैं तो आपके साथ जनता की भागीदारी भी बढ़ जाती है